हम आपको कुछ ऐसी कमाल की चीजें फैक्टरी में बनते हुए दिखाएंगे जो आपने पहले कभी नहीं देखी होंगी इन चीजों को फैक्टरी में किस तरह और कितनी तेजी से तयार किया जाता है ये देखकर आप तो जरूर चौक जाएंगे दोस्तों इस वीडियो में आ ये जो मशीन आप देख रहे हैं ये मशीन सिलेंडर बनाने का काम करती है सिलेंडर बनाने के लिए सबसे पहले लोहे की एक चादर को काट कर उससे मशीन दौरा आधे गोल कैपसूल के याकार में कर दिया जाता है इसके बाद कैपसूल के दो हिस्सों को मिला कर बीच से वेल्ड कर दिया जाता है इसके बाद सिलेंडर के नीचे फुट फिरिंट्स लगाया जाता है जिससे के सिलेंडर जमीन पर खड़ा हो सके उसके बाद सिलेंडर का उपरी हिस्सा बनाया जाता है जिसमें उसका nozzle और उपर का guard भी लगता है जो छोटे metal plates को काट कर उन्हें shape देकर बनाया जाता है फिर उसे भी cylinder पर weld कर दिया जाता है और फिर आखिर में उसे color किया जाता है जिसके बाद cylinder पूरी तरह से बन कर तयार हो जाता है